भक्ती मैं भजन सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल भक्ती गंगा नई वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें आईए भक्त गंगो स्री कात्यानी देवी की कथा शुरू करें मा दुरगा के छट में सरूप का नाम कात्यायनी है इनका कात्यायनी नाम से पढ़ने की कथा इस प्रकार है कत नामक एक प्रशिद्ध महरशी थे उनके पुत्र रिशी कात्य हुए इनहीं कात्य के गोत्र में बिश्व प्रशिद्ध महरशी कात्यायन उत्पन्न हुए थे इन्होंने मा भगवती परामबा की उपासना करते हुए बहुत बर्षों तक बड़ी कठिन तपश्या की थी उनकी इच्छा थी कि मा भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्म ले मा भगवती ने उनकी यह प्रार्थना स्विकार की कुछ काल पश्यात जव दानव महिसासुर का अत्याचार पृत्वी पर बहुत बढ़ गया तव भगवान परमपिता ब्रह्माजी प्रभु स्री विश्नु और भगवान स्री महेश तीनों ने अपने अपने तेज का अंस दे कर महिसासुर के बिनास के लिए एक देवी को उत्पन किया महर्शी कात्यायनन ने सर्व प्रथम इनकी पूजा की इसी कारण से यह कात्यायनी कहलाई ऐसी भी कथा मिलती है कि ये महर्शी कात्यायन के वहां पुत्री रूप से उत्पन भी हुई थी आस्विन कृष्ण स्चतुर दसी को जन्म लेकर शुकल सप्तमी अश्टमी तथा नौमी तक तीन दिन इनोंने कात्यायन रिशी की पूजा ग्रहन कर दस्मी को महिसासुर का बद किया था मा कात्यायनी अमोग फलदायनी है भगवान कृष्ण को पती रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने इन्ही की पूजा कालिंदी यमना के तटपर की थी ये ब्रज मंडल की अधिष्ठात्री देवी के रूप में प्रतिष्टित हैं इनका सरूप अत्यंत ही भव्य और दिव्य है इनका वर्ण स्वर्ण के समान चमकीला और भास्वर है इनकी चार भुजाएं हैं माता जी का दाहिनी तरफ का उपर वाला हाथ अवहय मुद्रा में है तथा नीचे वाला बर मुद्रा में है बाई तरफ के उपर वाले हाथ में तलवार और नीचे वाले हाथ में कमल कुश्प सुवित है इनका बाहन सिंग है स्री दुर्गा पूजा के छटवे दिन इनके शरूप की उपासना की जाती है उस दिन साधक का मन आग्या चक्र में इस्तित होता है योग साधना में इस आग्या चक्र का अत्यंत महत पून स्थान है इस चक्र में इस्तित मन वाला साधक मा कात्या यनी के चरणों में अपना सर्वश्व निवेदित कर देता है पर पून आत्मदान करने वाले ऐसे भक्त को सहज भाव से मा कात्या यनी के दर्सन प्राप्त हो जाते हैं मा कात्या यनी की भक्ती और उपासना द्वारा मनुष्य को बड़ी सरलता से अर्थ धर्म काम मोक्ष चारों फ़लों की प्राप्ती हो जाती है वहा इस लोक में इस्तित रहकर भी अलोकिक तेज और प्रभाव से युक्त हो जाता है उसके रोग सोक संताप भय आदी सर्वता बिनस्ट हो जाते हैं जन्म जन्मांतर के पापों को बिनस्ट करने के लिए मा की उपासना से अधिक सुगम और सरल मार्ग दूसरा नहीं है इनका उपासक निरंतर इनके सानित में रहकर परमपद का अधिकारी बन जाता है अतहा हमें सर्वतो भावेन मा के सरनागत होकर उनकी पूजा उपासना के लिए ततपर होना चाहिए जै मा कात्याएनी